मैं ना एक overthinker person हूँ और मैं किसी भी चीज़ को इतना सोचती हूँ इतना सोचती हूँ कि मतलब आप अंदाजा लगाई सकते हो कि एक overthinker एक्चल मैं कितना सोच सकता है तो मैं ना अपनी life को बिना मतलब के ही stressful बना देती हूँ अगर कोई चीज़ एक्तम से smoothly चल रही है लेकिन मेरी overthinking वहाँ पे कूद पढ़ती है रुख जा बहन तू इतने आसानी से कैसे आगे बढ़ रही है मैं अभी जिन्दा हूँ तुझे परिशान करने के लिए तो बस तब ही से मेरा मन अशान्त होने लगता है लेकिन मेरे को पता है कि मैं अपने अशान्त मन को शान्त कर सकती हूँ और उसका छोटा सा solution है कि मैं बस खुद को वक्त देती हूँ अगर आप में से भी कहीं लोग ऐसी होंगे जो पीजी में रहते होंगे या घर से दूर रहते होंगे या फिर वाइफ होंगी हाउस वाइफ होंगे या जो भी तो स्ट्रेस तो सबकी लाइफ में होता है तो उसका भी छूटा सा solution है कि वो करो जिसमें आपको खुशी मिलती हो चाहे वो कुछ भी हो सकता है चाहे वो cooking हो, painting हो या फिर कुछ नहीं तो बस यहीं bed पे पढ़े रहो बस खुद को time दो, phone से दूर, social media से दूर वैसी मेरे को ना make-up करना बहुत अच्छा लगता है थोड़ा सा weird है but I love it जब पे मैं make-up करने बैठती हूँ तो पता ही नहीं चलता है कि time कब निकल गया मेरा मन अशान से एक्दम शान्त होने लगता है ऐसा feel होता है जैसे मैं एक बहुत अच्छे समंदर के पास बैठी हूँ अच्छा हवाई चल रही है, इतना शान्त होने लगता है तो बस आज तब भी अशान्त हुआ तब ही मैंने मम्मी की ड्राइस उठाई और सोचा कि ये पैंते हैं और कुछ ट्राइ करते हैं मेरे को नहीं पता कि result positive निकलेगा कि negative निकलेगा मेक अच्छा होगा कि बुरा होगा क्योंकि मैं कोई professional तो मेक अच्छा हूँ नहीं कि कभी भी मेक अच्छा ही होगा मैंने भी बस थोड़ा Instagram से या फिर थोड़ा YouTube से जुगार में ही मेक अच्छा है और मेरा मन भी शान्त हो जाता है तो मतलब इस काम से मेरे को satisfaction भी मिलता है और शान्ती भी मिलती और फाइदे तो फिर आपको पताई है कितने सारे है तो कभी कभी ना वो सब करके इतना मज़ा आता है कि मतलब सबसे दूर एक कोने में बैठ जाती हूँ और बस करने लग पड़ते हूँ तो अभी भी बस मैं करने लग गई और मेरे को नहीं पता कि ये मेक अप या तो बहुत अच्छा निकर के आ सकता है फिर बहुत बूरा लेकिन जो आप प्रोसेस में होते हो ना तो दिल को बहुत satisfaction मलता है उसी तरीके से अगर आपका cooking अच्छी लगते है तो इस बात से तो बिलकुल ही मट डरोगी यार मेरे को आती नहीं है ट्राइ करो बले एक मेगी बना के खालो लेकिन आपको एक satisfaction आएगा कि हाँ यार मज़ा आ गया ठीक है तो अगर मेरे को अगर कभी मौका मिला कि हाँ यार मैं कसी बड़ी university से अगर make-up सीख रही हूँ तो definitely उस को हम उस chance को हम क्यों गवाए राइट लेकिन जब तक ये मौका नहीं मिलता है तब तक हम हाथ पे हाथ धरे तो नहीं बैठ सकते हैं बस थोड़ा थोड़ा जुगाड होता रहता है मैं चीज़े सीखती रहती हूँ और आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ जैसे अगर आप मैंसे भी कई लोग है जिनको make-up वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप देख सकते हो है ना इसे आपको make-up सीखने को मिल जाएगा और मेरा भी थोड़ा सा फायदा हो जाएगा है ना और आप बोलोगी एक्दम से कूमल को क्या हुआ या अचकल ऐसी बाते क्यों करने लग पड़ी है क्योंकि अब तो यार हम सब दोस्त बन गए हैं ना अब तो हमारे बीच में ऐसा रिस्ता नहीं है कि मैं सर्फ आओं कैमरे के सामने 10-15 मिनट और आप से बस प्रोडिक्ट की बात करूँ और चली जाओ नहीं मैंने आप सब को अपना दोस्त माना है इसलिए मैं सोचते हूँ कि जिस से मेरे को खुशी मिलती है वो खुशी क्यों ना मैं आपको भी दियो तो बस आप कल से क्यों आज से अगर आप शुरू करोगे ये करना जो भी आपको अच्छा लगता है तो आप खुद बोलोगे कि आपकी लाइफ ना कसम से बहुत चेंज हो गई है और बस एक चोटा सा एक चोटा सा step अपन बढाते ना तो बस चोटे चोटे कदम फिर आगे कब बढ़ने लगते हैं पता ने चलता है बस एक कदम बढ़ने के देरी होती है तो बस फिर मै भी कडने लग ने मेरा भी कोई ऐसा था नि मैं हमेशा से ही मेक अप में मेरे को लगाव था एक दिन ऐसे ही स्कूल से आ रही थी और सोचा कि कुछ करते हैं तो बस चोटा सा पैलेट था मेक अप उठाया, करना स्टार्ट करा तो इतना मज़ा आया कि अब इतने पैसे भी नहीं है कि आप भर भर के मेक अप लेना स्टार्ट कर दो लेकिन मैंने अपनी स्किल नहीं छोड़ी मैंने अपनी मेहनत नहीं छोड़ी मैं बस अगर किसी के पास दो लाग का, चालीस हजार का या दस हजार का भी अगर पैलेट है और मेरे पास तक 200 रुपे का भी है तो क्यों 200 रुपे के कलर में इतना नहीं दम है कि वो वैसा लुक्रियेट नहीं कर सके है न तो बस यही जिद थी इसी जिद के कारण मैं थोड़ा थोड़ा सीख पाई हूँ अभी भी जादा तो नहीं लेकिन हाँ कभी भी कोई चीज करने के लिए हमें कोई बड़े प्लैटफॉर्म की ज़रूरत नहीं होती है ठीक है बस कभी भी कहीं पे भी आपस शुरू हो जाओ क्यार आज मेरा वो दिन है जिस दिन मैं अपने लिए वक्त निकाल के ये काम करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने मना कराए कि आप अभी एटलिस्ट हैवी जूलरी मत पैनना आपके कान में बढ़ना आपको प्रॉब्लम हो सकती है तो इसी लिए बस जितनी भी मेर से जूलरी जुगार हो पाई क्योंकि ओफिसले बात है गोल्ड के तो ममें हाथ लगाने देगी नहीं बोलेंगे कि नहीं नहीं बिटा गोल्ड से तुम बास्ता भी दूर रखो तो बस इसी वज़े से जितना भी जो गार हो पाया उतना मैंने लिया और मैंने ये लुग क्रियेट करा है अगर आपको ये लुग अच्छा लगाओ तो ठीक है पुरा लगाओ तो भी ठीक है लेकिन इस प्रोसेस में मज़ा बहुत आया सो बाई बाई फिर मिलेंगे कली मिलेंगे फिर क्यों